प्रिय बच्चों, आज गणित के लेक्चर में हम आपको त्रिकोणमिति फार्मूला बताएँगे। इसके पहले दो एक्सरसाइज आठ दशमलव एक, आठ दशमलव दो समाप्त कर चुके हैं। अगली एक्सरसाइज के लिए नए फार्मूले की आवश्यकता है, तो वो फार्मूले पहले आप देखें। अड़तालीस फार्मूले आप पाँच मिनट में समझ लेंगे। केवल उनको भली भांति समझना है, याद नहीं करना, रट्टा नहीं मारना, केवल समझना है। तो आइए कैसे समझते हैं। तो सबसे पहले उन फार्मूलों को जानने के लिए एक रेखा हम क्षैतिज अक्ष खींचते हैं, ये हमने खींचा, और एक ऊर्ध्वाधर अक्ष खींचा। ये हमारी एक किरण है, ये इसकी परिक्रमा करती है। ऐसे वामावर्त दिशा में जब चलती है, ऐसे वामावर्त दिशा कही जाती है, तो ये धनात्मक कोण आंतरित करती है। अगर ये इधर को चल जाए दक्षिणावर्त दिशा में तो ऋणात्मक कोण आंतरित करती है। कहने का मतलब कि जब ये इधर से चलती है ऐसे तो धनात्मक कोण आंतरित करती है वामावर्त दिशा में, और दक्षिणावर्त चलती है तो ऋणात्मक कोण आंतरित करती है। तो इसको हम चलाते हैं। अभी ये जीरो अंश पर है, यहाँ पर कोई डिग्री का कोण नहीं बना रही। जब यहाँ से चल के यहाँ आ जाएगी तो नब्बे अंश का कोण बनाएगी, यानी यहाँ से यहाँ तक नब्बे अंश का कोण। और जब यहाँ आ जाएगी तो नब्बे और इसमें जुड़ जाएगा तो एक सौ अस्सी हो जाएगा। जब यहाँ आ जाएगी तो दो सौ सत्तर अंश। और जब अपने वही स्थान पर आ जाएगी जिस बिंदु से चलना प्रारंभ किया तो तीन सौ साठ अंश, एक संपूर्ण कोण के बराबर होगी। अब आप निर्देशांक ज्यामिति में चतुर्थांश तो पढ़ चुके हैं कि इसमें ये वाला प्रथम चतुर्थांश होता है, ये वाला द्वितीय चतुर्थांश कहा जाता है, ये वाला तृतीय, और ये चतुर्थ चतुर्थांश, ये चार चतुर्थांश होते हैं। तो यहाँ से डिवाइड हो गया कि जीरो से नब्बे के बीच में है वो अंश तो प्रथम चतुर्थांश होता है, नब्बे से एक सौ अस्सी के बीच में तो द्वितीय चतुर्थांश, एक सौ अस्सी से तीन सौ दो सत्तर के बीच में है तृतीय, दो सौ सत्तर से तीन सौ साठ के बीच में है तो चतुर्थ। अब फिर बात यह आती है कि अगर तीन सौ साठ से ऊपर हो जाए, आप देखिए जब हमारी किरण एक चक्कर लगा के यहाँ पर आ जाएगी, आगे फिर जाएगी तो फिर प्रथम चतुर्थांश मिलेगा। यानी अगर वो 360 से ज़्यादा अंश है तो भी वो प्रथम चतुर्थांश में कहा जाएगा। अब 360 के ऊपर चाहे जितना बड़ा अंश आ जाए वो सब प्रथम चतुर्थांश ही कहा जाएगा। तो इसमें सूत्र नंबर एक पहले क्या बनेंगे, नब्बे से जीरो के बीच में, यानी नब्बे माइनस थीटा, अगर थीटा का मान नब्बे से घटाएँगे तो इसी के बीच में नहीं, नब्बे माइनस थीटा, और थीटा 360 के ऊपर जाएगा तो 360 प्लस थीटा। एक ये आ जाएगा इसके इसके बीच में ये कोण। अब इसके बीच में नब्बे एक सौ अस्सी के बीच में क्या आएगा? नब्बे के ऊपर यानी नब्बे प्लस थीटा, और एक सौ अस्सी से कम यानी एक सौ अस्सी माइनस थीटा। यहाँ पर फिर 180 के ऊपर यानी 180 प्लस थीटा और 180 ये 270 माइनस थीटा। फिर इसमें आएँगे 270 के ऊपर यानी 270 प्लस थीटा और 360 से कम यानी 360 माइनस थीटा। इतने इतने के सूत्र बनेंगे। ये देखिए कितने मान हुए हमारे पास कुल मिला के चार आठ मान हुए। एक के छह सूत्र बनेंगे तो आठ छंग अड़तालीस सूत्र प्राप्त होंगे। तो अब इन सूत्रों को कैसे जानें, कैसे लिखें, इसके लिए हमें तीन बातें याद रखना है। कौन कौन सी तीन बातें अभी हम आपको क्लियर कराए देते हैं। यहाँ से इस फिगर से तो आपका चतुर्थांश क्लियर होगा, इस फिगर से आपका चतुर्थांश क्लियर होगा। तो और शेष दो बातें वो अभी नोट्स आपको हम लिखाएँगे। तो पहले ये दो चतुर्थांश, ये इस फिगर से चतुर्थांश क्लियर करें कि अगर पहले जीरो से नब्बे के बीच में है तो प्रथम चतुर्थांश। तो प्रथम चतुर्थांश में कौन कौन आते हैं? ये दो, द्वितीय में ये आते हैं, तृतीय में ये आते हैं, चतुर्थ में ये। और कुल त्रिकोणमिति अनुपात कितने होते हैं? छह। Sine, cos, tan, cot, sec, cosec, ये छह अनुपात होते हैं। तो छह में यही छह अनुपात हम पहले आपको बता चुके हैं, यही छह हैं। इन्हीं की सहायता से हम सूत्र बनाएँगे। एक के छह बनाएँगे तभी आठ हैं, ये आठ छंग अड़तालीस सूत्र बनेंगे। तो आइए पहली बात हम देखेंगे। यहाँ पर एक शब्द आप याद रखिए, A S T C, A S T C rule. A S T C rule किस लिए हमने याद करवा रहे हैं? ये चार अक्षर हैं, चार चतुर्थांश हैं। ये यहाँ पर लिखें, ए है प्रथम, फिर ये द्वितीय और ये तृतीय, चतुर्थ, चार चतुर्थांश हैं। ये चार अक्षर चार चतुर्थांश के लिए आया है। ए का मतलब होता है आल, आल का मतलब सभी, यानी अगर वो अंश प्रथम चतुर्थांश में है तो सभी पॉजिटिव होंगे, अर्थात सभी धनात्मक होंगे। फिर एस आया है द्वितीय के लिए, एस से होता है साइन।
और साइन का उल्टा होता है कोसेक तो कोसेक भी, अर्थात द्वितीय में अगर वो है तो साइन और कोसेक धनात्मक होंगे, बाकी सब ऋणात्मक होंगे। और फिर तृतीय में आया है टी टी का मतलब होता है टी से टैन, और टैन का व्युत्क्रम काट, यानी टैन और काट के अलावा सब ऋणात्मक होंगे, बाकी ये धनात्मक होंगे। और सी से होता है कास, आकाश का उल्टा होता है सेक। तो अब यहाँ से ये क्लियर हो रहा है, अगर वो अंश प्रथम चतुर्थांश में है तो आल पॉजिटिव होंगे, द्वितीय में है तो केवल साइन और कोसेक के अलावा बाकी सब ऋणात्मक, तृतीय में है तो टैन और काट के अलावा सब ऋणात्मक, चतुर्थ में है तो कास और सेक के अलावा बाकी सब ऋणात्मक होंगे। ये आपको A S T C rule केवल धनात्मक मान बताता है, शेष जो बचते हैं वो ऋणात्मक हैं। आइए एक बात, ये पहली बात क्लियर हुई। दूसरी बात अब नोट्स याद रखना है। कहा गया यदि सूत्र में 90 अंश या 270 अंश आए, आपके सूत्र में इतने ही अंश आएँगे जितने हमने ऊपर आपको बताया ना, 90, 360, 90 और 180, 270। इसके अलावा और सूत्र में कोई डिग्री नहीं आएगा। तो इसमें क्या ध्यान देना है, अगर यदि सूत्र में 90 अंश या 270 अंश आए तो मान परिवर्तित होता है, बदल जाता है। किसका किसमें बदलेगा? साइन का कास में बदलेगा, टैन का काट में, सेक का कोसेक में। भाई साइन का कास में बदलेगा तो कास का साइन में बदल जाएगा, यानी इसका इसमें बदलेगा तो इसका इसमें बदलेगा। और नंबर दो, यदि सूत्र में 180 अंश या तीन सौ साठ अंश आए तो मान नहीं परिवर्तित होता, अर्थात नहीं बदलता, नो चेंज। साइन है तो साइने रही, कास है तो कास रहेगा, टैन है तो टैन, अर्थात ये काट है तो काट ही रहेगा, सेक है तो सेक, कोसेक है तो कोसेक। तो ये बातें, तीन बातें आपको याद रखना है। कौन कौन सी? पहले उसका चिन्ह याद रखना है और इसके बाद फिर मान बदलेगा कि नहीं, ये चीजें याद रखना है। सबसे तीन बातें, पहले चतुर्थांश, फिर चिन्ह, फिर मान बदलेगा कि नहीं, ये तीन बातें आपको प्रत्येक सूत्र में लगानी है तो आपका फार्मूला गलत नहीं होगा। आइए अब हम सूत्र लिखते हैं। सबसे पहले सूत्र शुरू करते हैं 90 माइनस थीटा के त्रिकोणमितीय अनुपात। कैसे चालू करेंगे? पहले इसको हम साइन में रखें, साइन 90 माइनस थीटा, यही 90 माइनस थीटा को हमने साइन में लिखा। अब देखिए तीनों बातें हम लगाते हैं। पहले 90 माइनस थीटा किसमें है? प्रथम चतुर्थांश में है, ये यहाँ पर है प्रथम चतुर्थांश, तो 90 माइनस थीटा प्रथम में है। अब प्रथम में all positive A S T C rule लगाएँ, प्रथम में सब धनात्मक होते हैं। फिर बात यह है तीसरी की साइन में मान बदल जाता है, 90 अंश में मान बदल जाता है, तो कहें बदलता है? कास में बदलता है। तो इसका सूत्र हो जाएगा कास थीटा, प्लस में रहेगा क्योंकि प्रथम में सभी धनात्मक होते हैं। तीनों बातें लगाएँगे। पहले किस चतुर्थांश में? प्रथम में। प्रथम में चिन्ह क्लियर, साइन का मान अर्थात सभी धनात्मक होते हैं, नब्बे में मान बदल जाता साइन का, कास में। अगर यही सूत्र हम रख दें यहाँ पर कास में, कास नब्बे माइनस थीटा, तो वही प्रथम चतुर्थांश में है, प्रथम में सब धनात्मक होते हैं, नब्बे में मान बदल जाता है, तो साइन का क्या हो जाएगा, इधर कास का क्या हो जाएगा, साइन थीटा प्लस ही रहेगा क्योंकि का प्रथम में सभी धनात्मक होते हैं। फिर टेन नब्बे माइनस थीटा काट थीटा, काट नब्बे माइनस थीटा टेन थीटा, तो इस तरह नब्बे माइनस थीटा के सूत्र बन जाएँगे। फिर हम आपको नब्बे प्लस थीटा के सूत्र बनाएँगे आगे इसी तरह। इसके अब हम बीच में मान कोई लेते हैं, जैसे हमने टेन में लिया टेन नब्बे प्लस थीटा, देखें टेन नब्बे प्लस थीटा किस चतुर्थांश में है, द्वितीय चतुर्थांश में है। अब द्वितीय में हमारा यस है, यस का मतलब साइन और कोसेक के अलावा सब ऋणात्मक होंगे, साइन और कोसेक के अलावा सब ऋणात्मक होंगे, तो साइन के अलावा कोसेक के अलावा टेन है तो ये मान ऋण में देगा। टेन नब्बे प्लस थीटा, नब्बे में मान बदल जाता है, टेन का काहे में हो जाएगा काट थीटा, तो इसका सूत्र बन गया टेन नब्बे प्लस थीटा का माइनस काट थीटा। एक और दूसरा ले लेते हैं, अगर सेक नब्बे प्लस थीटा रखे, देख रहे हैं कि द्वितीय चतुर्थांश में ही है, तो द्वितीय में से साइन और कोसेक के अलावा सब ऋणात्मक होंगे तो ये भी ऋणात्मक मान देगा। और सेक का काहे में बदल जाता है, कोसेक में, इसका भी कोसेक थीटा होगा। ध्यान रहे इधर कोसेक थीटा आ जाए तो धनात्मक ना कर दें, इधर का मान देखें, ये कोसेक का मान इधर ऋणात्मक होगा। अगर यहाँ पर आ जाए कोसेक नब्बे प्लस थीटा, तो द्वितीय चतुर्थांश में कोसेक की वैल्यू धनात्मक होती है, तो ये इधर धनात्मक मान रहेगा, कोसेक परिवर्तित हो जाता है सेक में, तो ये चीज इधर धन में रहेगा, ये कोसेक का मान धनात्मक होता है इसलिए धन में रहेगा। इस मान को ऋणात्मक नहीं करें, धनात्मक नहीं करें, कंफ्यूज ना हो। तो इसी तरह हमारे ये सभी सूत्र बनेंगे, 180 प्लस थीटा तो 70 माइनस थीटा, 360 माइनस थीटा। और एक अब दो सौ सत, एक सौ अस्सी के देख लीजिए, 180 मान लो हमने प्लस थीटा ले लिया, इसके भी सभी सूत्र लिखेंगे साइन कास टेन काट सेक कोसेक में। तो पहले लिखे 180 प्लस थीटा, मान लो हमने इसमें कास में रख रहे हैं, कास। 180 प्लस थीटा किसमें आएगा? तृतीय में आएगा। तृतीय में टेन और काट के अलावा सब ऋणात्मक होते हैं तो कास की पोजीशन ऋणात्मक होगी। 180 में मान नहीं बदलता तो यहाँ कास थीटा ही रहेगा। तो बच्चों ध्यान दें, नब्बे दो सौ सत्तर एक चले चलेंगे, एक सौ अस्सी तीन सौ साठ एक तरह चलेंगे। इस तरह आप अड़तालीस सूत्र लिखेंगे, लिख लिए, फिर उसके बाद फिर उनको जब भी पूछा जाए तो ये चतुर्थांश की सहायता लेकर तीन बातें का प्रयोग करके आप सारे सूत्र क्लियर करेंगे। तो अब आप लोग इनको कॉपी पर लिखें और इनको समझें। धन्यवाद।